दो हज़ार एक सौ छप्पन रुपए करोड़ के प्रॉफिट में कंपनी अब चौथी बार बांटने जा रही dividend record date का हुआ ऐलान। Hindustan zinc Ltd Hindustan zinc limited अपने निवेशकों को डिविडेंड बांटने वाली है। Hindustan Zinc ने बताया कि कंपनी का बोर्ड वित्त वर्ष 2022 से 23 के लिए इक्विटी शेयरों पर चौथे अंतरिम डिविडेंड पर विचार करेगा। इसके लिए 21 मार्च 2023 को बैठक होने वाली है। Hindustan Zinc ने प्रस्तावित डिविडेंड के लिए 29 मार्च 2023 को रिकॉर्ड तिथि तय की है। रिकॉर्ड तिथि से एक या दो दिन पहले शेयर एक्स डिविडेंड होगा। बता दें कि Hindustan Zinc ने पिछले 12 महीनों में 18 रुपए प्रति शेयर के इक्विटी डिविडेंड का भुगतान किया है। दिसंबर तिमाही के नतीजे। वेदांता की सहायक कंपनी Hindustan Zinc को दिसंबर तिमाही में दो हज़ार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ, जो एक साल पहले की इसी अवधि में 2,701 करोड़ रुपए की तुलना में 20 प्रतिशत कम है। वहीं परिचालन से राजस्व पिछले वर्ष की समान तिमाही में 7,841 करोड़ रुपए के मुकाबले 2 प्रतिशत घटकर 7,628 करोड़ रुपए रह गया। शेयर का हाल। Hindustan Zinc लिमिटेड के शेयर गुरुवार के कारोबार में तीन दशमलव पाँच सात फीसदी की तेजी के साथ तीन सौ पाँच दशमलव सात पाँच रुपये पर बंद हुए। इस शेयर ने दिन के दौरान क्रमशः तीन सौ पाँच रुपये पंचानवे पैसे का हाई और दो सौ पंचानवे रुपये पचास पैसे का लो लेवल टच किया। शुक्रवार की बात करें तो ट्रेडिंग के दौरान शेयर ने करीब तीन प्रतिशत की तेजी के साथ तीन सौ पंद्रह रुपये के स्तर को टच किया। स्टॉक के बावन हफ्ते का हाई तीन सौ तिरासी रुपये है। वहीं दो सौ बयालीस रुपये चालीस पैसे इस शेयर के बावन हफ्ते का लो है। किसकी कितनी हिस्सेदारी? लगभग दो दशक पहले निजीकरण के बाद Hindustan Zinc लिमिटेड में सरकार की हिस्सेदारी उनतीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत पर बनी हुई है। वहीं वेदांता के पास Hindustan Zinc की चौंसठ दशमलव नौ दो प्रतिशत हिस्सेदारी है।